आप लोगों के पास आ, कम से कम पाँच से छः वीडियोस होंगी, तकरीबन अठारह, बीस, पच्चीस मिनट की, ठीक है। उसमें से तीन टॉपिक मैंने कवर किए हुए होंगे। सबसे पहली वीडियो जो अपलोड होगी आ, वो ये होगी कि जिसके अंदर हमने डिस्कस किया होगा राइट सर्कुलर कोन। ये जो सर्किल है, Parabola है, Ellipse है, Hyperbola जो है, ये बेसिकली आया कहाँ से है कि आपके पास एक राइट सर्कुलर कोन होती है, उसको बस आप ये समझ लो छुरी से आप काट रहे हो। अब अगर आप इस तरह काटोगे तो सर्किल बनेगा, हल्का सा एंगल दोगे Ellipse बनेगा, बिल्कुल इस तरह करोगे Parabola बन जाएगा, इस तरह काटोगे तो Hyperbola बन जाएगा। तो उसमें मैंने आप लोगों को वो समझाया हुआ है पूरे पॉइंट्स के साथ, ठीक है। उसके अंदर एक टॉपिक है, क्योंकि अभी इस वीडियो जो मैं बात बोल रहा हूँ ना, इसके बाद वही वाली स्टार्ट होगा लेक्चर। तो उसके अंदर एक टॉपिक है जिसमें मैंने बीटा बताया हुआ है, बीटा और अल्फा है, ये आप लोगों को समझ आएगा जब वो आप टॉपिक देखोगे। वर्टेक्स एंगल कहते हैं अल्फा को, और एक बीटा मैंने बताया हुआ है। तो वो वाली चीज़ आपको करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो सिंध बोर्ड का टॉपिक नहीं है। शौक हो तो कर लेना, वरना सिंध बोर्ड का टॉपिक नहीं है। तो जो एंगल की मैंने डिस्कशन की हुई है ना बीच बीच में एक एक दो दो मिनट की, उसको आप निकाल देना। बाकी जो पूरी इंटरसेक्शन है, बाकी जो पूरा टॉपिक है वो आप लोगों ने करना है। अल्फा और बीटा से रिलेटेड जो भी मेरी बात होगी उसको छोड़ देना, एनईडी में वो नहीं होता। आ, अगर शौक हो तो कर लेना, बिल्कुल अवेलेबल है वो। उसके बाद आपके पास जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो Parabola का होगा, ठीक है। Parabola में सबसे पहले मैंने उसकी डायग्राम समझाई होगी। उस डायग्राम के अंदर जो जो मैंने चीज़ें बताई होंगी वो सब सिंध बोर्ड वाले बच्चों के लिए, सब आपको देखनी होंगी, सब आपको समझनी होंगी। उससे पहले मैंने इसेंट्रिसिटीज़ भी डिस्कस की होंगी, तो उनको भी आप लोग देख लेना, आ, वो सब आप लोगों का टॉपिक है। उसके बाद जो लेक्चर अपलोड होगा उसमें Parabola का पूरा टेबल होगा। टोटल छः केसेस मैंने उसके अंदर डिस्कस किए हैं, प्रॉपर टेबल बनाया हुआ है, एक एक चीज़ समझाई हुई है। उन केसेस से रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हैं वो मैंने आप लोगों को नहीं करवाई हुई, वो इंशाल्लाह मैं लाइव लेक्चर में खुद करवाऊंगा आप लोगों को। उसके बाद फिर Ellipse और Hyperbola का एक लेक्चर अपलोड होगा, आ, दो लेक्चर होंगे। उसमें पहले मैंने Ellipse पूरा समझाया हुआ है, Hyperbola पूरा समझाया हुआ है, हर चीज़ आपको उसके अंदर देखनी है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो आपके लिए नहीं है, सब सिंध बोर्ड वाले बच्चों के लिए। फिर जो आखिरी वीडियो अपलोड होगी उसमें Ellipse और Hyperbola का टेबल होगा। उस टेबल के अंदर एक टॉपिक होगा इक्वेशन ऑफ एसिम्प्टोट्स का, बिल्कुल एंड पे होगा। तो वो टॉपिक अगर आप चाहो तो छोड़ दो, क्योंकि वो टॉपिक्स इवन फेडरल बोर्ड में भी नहीं आता, सिंध बोर्ड में तो छोड़ दो। तो इक्वेशन ऑफ एसिम्प्टोट के जो आखिरी के दो कॉलम होंगे ना, वो मुश्किल वाली इक्वेशन ऑफ एसिम्प्टोट है, उनको छोड़ देना। बाकी जो पूरा टेबल है ना वो आप लोग याद कर लेना। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में इंशाल्लाह हम चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर सिक्स जो है कॉनिक सेक्शन है, फेडरल बोर्ड में चैप्टर नंबर सिक्स है ये। आ, अगर आप सिंध बोर्ड की बात करो तो चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर नंबर एट ये कॉनिक सेक्शन से रिलेटेड है। कॉनिक सेक्शन का इंट्रोडक्शन ये है कि इसमें चार टाइप की आप शेप पढ़ोगे, सर्किल, Ellipse, Parabola, Hyperbola. तो सिंध बोर्ड में चैप्टर नंबर सेवन सर्कल से रिलेटेड है और chapter number eight ellipse, parabola, hyperbola से रिलेटेड है। और फेडरल में चैप्टर सिक्स जो है ये कंबाइंड चारों शेप्स इसी में आपको मिल जाएंगी। अब नाम इसका है कॉनिक सेक्शन। कॉनिक सेक्शन में जाने से पहले आ, एक ख़ास किस्म की कोन होती है जिसको हम बोलते हैं राइट सर्कुलर कोन। दो किस्म की कोन आपको मिल जाएंगी मेनली, एक होती है राइट सर्कुलर कोन और एक होती है ऑब्लिक कोन, ठीक है। राइट सर्कुलर कोन वो होती है कि जिसमें एक्सिस जो है ना वो बेस पे परपेंडिकुलर है, ठीक है। और ऑब्लिक इस टाइप की हो जाएगी कुछ कि इस तरह कर लेते हैं। अब अगर आप एक्सिस इसका बनाओ तो आपको देखने में लग रहा है कि परपेंडिकुलर नहीं होगा, वो अजीब सा बन जाएगा, ठीक है। तो ये ऑब्लिक कोन हो जाएगी और इसमें जो एक्सिस है वो देखो परपेंडिकुलर है बेस के ऊपर। तो ये तो बेसिक फर्क होता है राइट। अच्छा, आ, ये जो मैंने राइट सर्कुलर कोन बनाई है इसमें दो हैं, ठीक है, डबल राइट सर्कुलर कोन कहते हैं। अगर सिंगल बनाओगे तो आप इस तरह बनाओगे, ठीक है। तो अगर आप इसमें एक्सिस देखो तो वो परपेंडिकुलर होगा, नब्बे डिग्री बना रहे हैं। आप इस तरह भी बना सकते हो, इसको उल्टा भी कर सकते हो ना, मतलब इस तरह भी कर सकते हो, ठीक है। तो एक ही बात है, अभी भी एक्सिस क्या है, परपेंडिकुलर है, तो इसको राइट सर्कुलर कोन बोल देते हैं। और ऑब्लिक वाली कैसे बनेगी, ये भी एक ऑब्लिक है। अगर आप इसमें देखोगे ये नब्बे डिग्री नहीं बनाएगा, तो इसको आप ऑब्लिक कोन बोल दोगे। अब यहाँ पे जो हम डिस्कस करेंगे वो right circular cone double consider करेंगे, जिसको हम बोलते हैं डबल राइट सर्कुलर कोन, ठीक है। जो हम कॉनिक सेक्शन की बात करते हैं ना जब, तो जिस कॉन के सेक्शन की बात कर रहे हैं हम, वो कौन सी कॉन है, वो डबल राइट सर्कुलर कोन है, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड हम इसकी बात करेंगे। अब कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज हैं, वो मैं आप लोगों को पहले बता देता हूँ कि ये जो लाइन मैंने बनाई हुई है पूरी, इसको हम बोलते हैं एक्सिस ऑफ कोन। देखो दो राइट सर्कुलर कोन में एक ये वाली कोन है, एक ये वाली कोन है, ठीक है। तो ये जो पूरी लाइन जा रही है परपेंडिकुलर टू the horizontal, इसको आप बोलोगे एक्सिस ऑफ कोन। दूसरी है इसके अंदर टर्मिनोलॉजी, वो ये पॉइंट है, इसको आप बोलते हो वर्टेक्स। वर्टेक्स भी बोला जाता है और इसको एपेक्स भी बोला जाता है, ए पी ई एक्स, दोनों नाम इसके लिए यूज होते हैं। तीसरी जो चीज है वो ये दो हैं, इनको आप क्या बोलते हो, जो पूरी मैंने बनाई हुई है ना अपर वाला जो है, इसको हम बोलते हैं अपर नैप, और ये जो नीचे वाला आ, नीचे वाली कोन जो है इसको आप क्या बोलोगे, लोअर नैप। उसके बाद अच्छा ये डबल राइट सर्कुलर कोन बनती कैसे है, बहुत आसान तरीके है इसके बनाने का। अच्छा देखो मैं पहले क्लियर कर दूं, मेरी डायग्राम बहुत बुरी है, ये भी मैंने काफ़ी सोच समझ के बनाई है, काफ़ी टेक करने के बाद ये डायग्राम बनी है, फिर भी आप हालत देख लो। अभी मैं और भी बनाऊंगा तो डायग्राम में मेरे मसला है, मेरी यूनिवर्सिटी में जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का कोर्स था वो भी हल्का था काफ़ी। बहरहाल अब उसका तो हल नहीं है, आ, इसका हल मैंने एक निकाला है कि वीडियो आपको एनिमेशन मिल जाएगी इसकी, और बहुत अच्छी वीडियो मुझे मिली है, वो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा लिंक उसका, तो आप लोग देख लेना उसमें से। आ, उसमें प्रॉपर सही तरीके से एनिमेशन से समझाया हुआ है, तो जो बात एनिमेशन से आपको समझ आएगी वो इतनी अच्छी यहाँ पे समझ नहीं आएगी। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा पहले आप वो वीडियो देख लो, उसके बाद मेरी अब यहाँ से वीडियो देखो आप लोग, ठीक है। तो राइट सर्कुलर कोन आती कैसे है कि अगर आपके पास ये एक्सिस है, ये जो मैंने लाइन बनाई हुई थी ये पूरा एक्सिस है, और आप एक लाइन इस तरह कंसीडर करते हो, कहने का मतलब ये एक्सिस है और आपने एक लाइन इस तरीके से कंसीडर कर ली, ठीक है। अब आप क्या करो, अब आप ये जो लाइन है ना इसको आप रोटेट करो इसके अराउंड, मतलब ये आपके पास हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन थी, ये वाली लाइन है। अब आप क्या करो, इस लाइन को ना रोटेट करो इसके अराउंड, ठीक है। तो जब इसके अराउंड इसके अराउंड रोटेट होगी ना तो ये ऊपर से, मतलब मैं कैसे बताऊं आप लोगों को, ये इस तरह मूव करेगी, मतलब ये तो अपनी जगह पे रहेगी लेकिन ये लाइन जो है ना ये मूव करेगी, तो ऊपर एक सर्कल बनाएगी, नीचे एक सर्कल बनाएगी, ठीक है। इस तरह इस टाइप की मोशन हो रही होगी इसकी, ठीक है। पहले इस तरह जाएगी, जाते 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 फिर दोबारा इधर आएगी, और जब ये इधर जा रही होगी तो नीचे से ये इधर आ रही होगी, और जब ये इधर जा रही होगी नीचे से ये इधर आ रही होगी, ठीक है। तो आप ऑब्जर्व करोगे आपको एक डबल राइट सर्कुलर कोन मिल जाएगी। बाकी आप एनिमेशन में देखना, आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से आइडिया हो जाएगा मैं क्या बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये तो बात आई कहाँ से, तो ये जो लाइन थी ना, ये वाली लाइन, ये इस कोन को बेसिकली जनरेट कर रही थी। इस कोन, इस लाइन की वजह से आपके पास एक डबल राइट सर्कुलर कोन आ रही है। तो जो चीज़ इस कोन को जनरेट कर रही है उसको हम क्या बोलते हैं, जनरेटर। तो ये जो लाइन है, ठीक है, इसको आप क्या बोलते हो, जनरेटर ऑफ कोन। उसके बाद ये वाला पॉइंट, ऐसा इसकी बेस जो है वो सर्कुलर है, ठीक है। तो जो बेस, इसको मैंने बेस बोला है, ये भी बेस हो सकती है, ये भी आप बेस कह सकते हो। बेस, ये जो सर्किल है इसका सेंटर, अच्छा दिखने में आपको मे बी सर्किल ना लगे क्योंकि ये थ्री डी एक शेप है जिसको मैंने टू डायमेंशन पे बनाया हुआ है, तो आपको दिखने में सामने से तो लग रहा है Ellipse, लेकिन अगर आप इसको बाहर निकालोगे ना तो तब आपको ये सर्किल ही लगेगा। ये जब हम थ्री डी डायग्राम बनाते हैं तो ये मसले होते हैं। तो इस सर्किल का जो सेंटर है वो ये वाला पॉइंट है, ठीक है। ये जो एक्सिस है ये परपेंडिकुलर है बेस के ऊपर। एक और चीज, एक्सिस और जनरेटर, इसके दरमियान जो एंगल बन रहा है अल्फा, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वर्टेक्स एंगल। वर्टेक्स एंगल क्या होता है, जनरेटर और एक्सिस, इसके दरमियान जो एंगल बनता है उसको आप बोलते हो वर्टेक्स एंगल। तो ये मैंने डिटेल में एक एक चीज, हर चीज समझा दी मैंने आप लोगों को। ये पूरी है राइट सर्कुलर कोन। अब आ जाओ टॉपिक पे, कॉनिक सेक्शन। कॉनिक सेक्शन क्या होता है? The curve that can be obtained by cutting a cone with a plane. Plane होती है टू डायमेंशन शेप, ठीक है। जैसे ये बोर्ड है ना, इसकी थिकनेस आप इग्नोर कर दो तो इसकी दो डायमेंशन बच जाएंगी। एक कंसीडर कर लो इसकी हाइट और कंसीडर कर लो इसकी लेंथ, थिकनेस तो आपने जीरो कर दी है इसकी। तो प्लेन होती है टू डायमेंशन। रियल लाइफ में अगर आपने प्लेन की एग्जाम्पल देखनी है तो वो पेज है, अगर आप पेज को देखो उसकी थिकनेस ऑलमोस्ट जीरो के बराबर है। तो मेनली दो ही डायमेंशन होंगे, एक हाइट होगी उसकी और एक लेंथ होगी, ठीक है।
और यहाँ पे मैंने बात की है हमें कट करना है एक प्लेन से, तो इसकी बेस्ट एग्जाम्पल जो है ना वो नाइफ है, छुरी, ठीक है। अगर आप उसमें देखो उसकी थिकनेस भी बहुत ज़ीरो के बराबर होती है, तो उसकी भी दो ही डायमेंशन होती है। तो आपने एक प्लेन लेना है, प्लेन मतलब वही आ, दो टू डायमेंशन शेप, और उससे आपने क्या करना है, इस कोन को कट करना है। सिंपल कंसीडर कर लो एक छुरी है और छुरी के जरिए से आपने इसको कट करना है, ठीक है। लेकिन रैंडम कट नहीं करना, कुछ खास किस्म का जब आप कट करोगे तो कुछ खास शेप्स आपके पास आएंगी, ठीक है। तो वो ज़रा हम पढ़ लेते हैं किस तरीके से हम कट करेंगे तो कौन कौन सी शेप आ रही होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं सर्कल की, ठीक है। तो मैं यहाँ पे, अच्छा एक चीज़ ध्यान में रखना, सर्किल, Ellipse, Parabola, इनको हम इस तरीके से कट करते हैं कि एक ही नैप कट होती है, या तो आप ऊपर वाली नैप कट कर लो या आप नीचे वाली नैप कट कर लो। इन तीनों शेप में एक ही नैप आपने कट करनी होती है, और Hyperbola में आपने दो कट करनी होती है। तो जब इनमें एक ही नैप कट आ, करनी है तो मैं एक ही नैप यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है, ताकि समझने में आसानी हो जाए, डायग्राम भी ज़्यादा लंबी चौड़ी ना बने। अच्छा, मसला मुझे होगा तभी मैंने बनाई नहीं थी, मैंने कहा साथ साथ बनाऊंगा ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन है तो यहीं समझ आ जाएगी। तो ये मैंने एक कोन बना लिया, ठीक है। अब इस कोन को मैं किस तरीके से इंटरसेक्ट करूंगा? अगर इस कोन को मैं इस तरीके से इंटरसेक्ट करूं कि जो मेरा प्लेन है वो परपेंडिकुलर हो इसके एक्सिस के, एक्सिस ये है ना, और अगर मैं इसको इस तरह कट करूं, जब मैं इस कोन को इस तरीके से कट करूंगा और कट करने के बाद जब मैं इस कोन को देखूंगा तो मुझे पूरा एक सर्किल नजर आ रहा होगा, तो मुझे सर्किल मिल जाएगा, ठीक है। किस तरीके से कट करना है, देखो प्लेन ना बेसिकली ये शेप होती है, आप एक्स और वाई प्लेन भी पढ़ते थे ना, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, तो इसको हम बोलते हैं एक्स वाई प्लेन, ठीक है। तो इसी प्लेन को मैंने निकाला और अब मैं इस तरह कट कर रहा हूं। तो थ्री डायमेंशन में मैं इसको किस तरह बनाऊंगा, इस तरीके से, ठीक है। आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि मैं इसको इस तरीके से कट कर रहा हूं। तो जो मैंने कट किया है इसका एक्सिस क्या है, फिलहाल इस कोन का एक्सिस ये है, और अगर आप प्लेन देखो तो प्लेन पे अगर ये वाली लाइन जो है ये एक्सिस क्या एंगल बना रहा है, नब्बे डिग्री बना रहा है इस वक्त, ठीक है। ये जो एक्सिस है ये सर्किल के ऊपर, सॉरी ये एक्सिस जो है ये इस प्लेन के ऊपर क्या एंगल बना रहा है, नब्बे डिग्री बना रहा है। सिंपल कोन पकड़ो और इस तरह आप उसको कट कर दो। तो अब इधर दरमियान में आपको एक शेप मिलेगी, मैं डायग्राम खराब नहीं करना चाह रहा, एनिमेशन में आप लोग देख लेना। दरमियान में आपको एक शेप मिलेगी जो सर्कुलर शेप होगी, बल्कि इनफैक्ट सर्कल होगा वो। यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूं, आ, सर्किल आ, जो कॉनिक सेक्शन मतलब मैंने डिवाइड किया है ना और मुझे सर्किल मिला है, इसको इस तरीके से भी डिफाइन किया जाता है कि जब आ, चलो मैं पहले Ellipse समझा देता हूँ, उसके बाद ये समझा दूंगा, ठीक है। Ellipse में हम क्या करेंगे, Ellipse में आपने बिल्कुल perpendicular to x axis cut नहीं करना, थोड़े से एंगल पे कट करेंगे, जिसको मैंने यहाँ पे ऑब्लिक एंगल लिखा हुआ है, ठीक है। और कट करने का तरीका ये होगा, वो ज़रा मैं बता देता हूँ।
ठीक है, ये है इसका पूरा एक्सिस। अब थोड़े से एंगल पे कट करना है, यहाँ पे तो परपेंडिकुलर था ना, बिल्कुल हॉरिजॉन्टली मैंने कट किया था इसको। अब हॉरिजॉन्टली नहीं करना, स्लाइटली मैं टिल्ट कर दूंगा इसको, ठीक है, इस तरीके से कि पहले बिल्कुल सीधा था, अब मैं हल्का सा इसको एंगल दे रहा हूँ। एक डायग्राम थोड़ी सी प्लेन मेरा खराब हो गया, लेकिन आप लोगों को समझ आ रहा होगा, मैंने हल्का सा एंगल दे दिया है इसको, ठीक है। अब जो एंगल बनेगा वो नब्बे डिग्री नहीं होगा, नब्बे डिग्री से कम होगा थोड़ा, ठीक है। ये वाला जो एंगल है ना पूरा एक्सिस और प्लेन के दरमियान, आ, मैंने ये वाला निशान बना दिया। अब ये नब्बे नहीं होगा, अब नब्बे से थोड़ा कम हो जाएगा ये, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी देर में बताता हूँ। इस एंगल को हम बाय the way beta कहते हैं, और मैं ज़रा एक्सप्लेन करूंगा ये बीटा आ, क्या चीज़ आपको यहाँ पे शो करेगा। बीटा क्या होगा, प्लेन और एक्सिस के दरमियान जो एंगल बन रहा है, ये एक्सिस है और ये प्लेन है, इसके दरमियान ये वाला एंगल बन रहा है। तो अब अगर आप इसको इस तरीके से कट करोगे तो देखना यहाँ पे जो एक शेप आ रही होगी वो एक Ellipse शेप होगी, ठीक है। एनिमेशन में अगर आप देखोगे आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से आइडिया हो जाएगा। उसके बाद Parabola डिस्कस करते हैं। Parabola कैसे आएगा, अगर आपका जो इंटरसेक्टिंग प्लेन जो है जिससे आप कट कर रहे हो, अगर वो जनरेटर के पैरेलल आ जाए। देखो पहले आपने हॉरिजॉन्टली कट किया था, फिर आपने हल्का सा एंगल दे दिया था और इस तरीके से आप कट कर रहे थे, और अब अगर आप इतना एंगल दो, मतलब ये जो जनरेटर है बिल्कुल इसके पैरेलल आप कट करो, जैसे ये लाइन है ना जनरेटर, इसके पैरेलल एक मैं लाइन बनाता हूं, कंसीडर कर लो ये लाइन इसके पैरेलल है, ठीक है, ठीक है। अब आपका प्लेन देखो बिल्कुल जैसे जनरेटर है, आपने इस तरीके से पूरा इसको कट कर देना है, ठीक है। तो अब होगा क्या, अब जब कट करोगे ना आप, कट करने के बाद जो आपके पास शेप आएगी वो शेप क्या हो जाएगी, यहाँ पे Parabola हो जाएगी। यहाँ पे भी ज़रा हम एंगल के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप एंगल देखो एक्सिस और कटिंग प्लेन के दरमियान, तो वो एंगल जो है वो काफ़ी कम होगा, दिखने में आपको लग रहा है। अच्छा, आप एंगल ऊपर भी इधर बना सकते हो, ये डैश लाइन और ब्लैक लाइन के दरमियान, ये डैश लाइन है प्लेन को रिप्रेजेंट कर रही है, मतलब ये प्लेन है ना ये, तो मैंने इसके ऊपर एक लाइन बना दी कि जिस पे मैं एंगल बनाया करूंगा। अब अगर प्लेन इस तरह है और एक्सिस इस तरह है तो इस तरह आपका इस टाइप का पूरा एंगल बनेगा ना, ठीक है। तो आप एंगल ऊपर भी बना सकते हो, नीचे भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है। तो मैं यहाँ पे नीचे बना रहा हूँ, डैश लाइन और ब्लैक लाइन के दरमियान जो एंगल है वो मैंने बनाया है, और इसको आप क्या बोलोगे, बीटा बोल दोगे। अगेन मैंने बताया एनिमेशन देखो, वहां पे मामला और क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। उसके बाद और इस पे आपको गूगल की काफ़ी तस्वीरें मिल जाएंगी, आप कॉनिक सेक्शन लिखो, आपको एक डिटेल में बता देंगे।
तो ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कॉनिक सेक्शन लिखो, इतनी ज़्यादा तस्वीरें आपके पास आ जाएंगी। और अब हम बात करते हैं Hyperbola की। Hyperbola में हमें दोनों बनाने पड़ेंगे। अब आपने इस डबल राइट सर्कुलर कोन, देखो पहले तो हम एक एक नैप को कट कर रहे थे, या तो ऊपर वाले को कट कर लो या नीचे वाले को कट कर लो, तो मैंने एक एक नैप से आप लोगों को समझाया। लेकिन Hyperbola में हमने इस तरीके से कट करना होता है कि दोनों कट हों, ठीक है। वो अब आप एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल भी कट कर सकते हो, क्योंकि नॉर्मल कुछ डेफिनेशन में आपको मिलेगा कि बिल्कुल एक्सिस के अगर पैरेलल कट करो तो आपको Hyperbola मिलता है। जरूरी नहीं कि आपने बिल्कुल पैरेलल कट करना है, अगर आप इस एंगल पे कट करो कि दोनों कट हो जाएं बस, तो भी आपको Hyperbola Hyperbola मिल जाएगा। बस शर्त ये कि आपने दोनों नैप को कट करना है यहाँ पे। तो मैं हल्के से एंगल पे करता हूँ ताकि आप लोगों को ये भी बात क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अब देखो जब मैं इसको कट कर रहा हूँ पूरा, अब मैं बिल्कुल पैरेलल टू एक्सिस नहीं किया, हल्के से एंगल पे मैंने कट किया, लेकिन एक Hyperbola आपको ऊपर मिल जाएगा, एक Hyperbola आपको नीचे मिल जाएगा। या आप लोग देख लेना, अगेन वही बात उसमें देख लेना तो आपको बेहतर तरीके से आइडिया हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि जो यहाँ पे मैंने बीटा बनाया ना, उसको यहाँ पे भी आप बना सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है। मतलब बनाने का तरीका ये होगा कि आप इसको एक्सटेंड कर दो, इस लाइन को यहाँ ले आओ, कुछ ना कुछ छोटा सा एंगल यहाँ पे बन रहा होगा। Hyperbola के केस में ये एंगल बहुत ही छोटा होगा या ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा, या जीरो के बराबर भी हो सकता है। जीरो के बराबर का मतलब कि ये बिल्कुल पैरेलल है एक्सिस के, जब दो लाइन पैरेलल होती है उनके दरमियान एंगल जीरो है ना, तो ये बिल्कुल अगर पैरेलल होगा तब भी आपको Hyperbola मिलेगा, तो एंगल जीरो हो जाएगा। और अगर हल्के से भी एंगल पे होगा तो आपको बहुत छोटा ही एंगल मिलेगा, ज़्यादा कोई बड़ा एंगल नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आपके पास चारों शेप आ जाएंगी। मैं दोबारा रिकमेंड करूंगा आप लोग वीडियोस तस्वीरें देख लेना, आपको बेहतर तरीके से आइडिया हो जाएगा कि क्या चीज़ें हैं, उसके बाद मेरी वीडियो देखना। अच्छा जी, यहाँ पे मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूं। अच्छा डेफिनेशन पहले देख लेते हैं Ellipse की क्या है। If intersecting plane cuts completely across one nap, आपने एक नैप को कंप्लीटली कट करना है एट एन ऑब्लिक एंगल। तो यहाँ पे तो मैंने बात की हुई है ऑब्लिक एंगल की। अब मैं एग्जैक्ट बात करता हूँ कि यहाँ पे होता क्या है। अगर आप बात करो ना Ellipse की, तो यहाँ पे रेंज देख लो होती क्या है। मैंने एक एंगल डिस्कस किया था वर्टेक्स एंगल अल्फा, ठीक है। तो याद रखना जो वर्टेक्स एंगल होता है वो हमेशा छोटा होगा जो Ellipse में बीटा बनता है। Ellipse में बीटा का मतलब Ellipse जब आपके पास आता है ना, तो एक्सिस और प्लेन के दरमियान जो एंगल बन रहा है बीटा, वो हमेशा ग्रेटर होगा इस वर्टेक्स एंगल के, ठीक है। तो Ellipse के अंदर होता क्या है, कि अल्फा जो है वो लेस होता है बीटा से और बीटा जो है वो नब्बे डिग्री से लेस होगा, क्योंकि अगर बीटा नब्बे डिग्री हो गया तो फिर वो सर्कल बन जाएगा, ठीक है। तो बीटा क्या होगा, लेस देन नब्बे डिग्री होगा। सर्कल के अंदर क्या होगा, डेफिनेटली अल्फा जो है वो लेस ही होगा बीटा से, और बीटा किसके बराबर हो जाएगा, नब्बे डिग्री के बराबर हो जाएगा। देखने में लग रहा है एक्सिस और प्लेन के दरमियान एंगल जो है वो नब्बे डिग्री है, और ये बीटा जो है ये ग्रेटर होगा अल्फा से, या आप ये बोल सकते हो अल्फा जो है वो लेस होगा बीटा से। अगर बात की जाए Parabola की, तो Parabola में दोनों एंगल सेम होंगे, क्योंकि देखो एक्सिस और जनरेटर इसके दरमियान एंगल क्या बन रहा है, अल्फा बन रहा है। यहां पे एक्सिस और प्लेन के दरमियान जो एंगल बन रहा है बीटा बन रहा है। ये दोनों इक्वल इसलिए हैं क्योंकि यहां पे प्लेन जो है ये जनरेटर के बिल्कुल पैरेलल है ना। जैसे अगर एक लाइन इस तरह बनी हुई है, अगर मैं बिल्कुल इसके पैरेलल कोई लाइन बनाऊंगा तो जो ये एंगल बना रही है एक्सिस से, इसके पैरेलल जो लाइन होगी वो भी सेम एंगल बनाएगी। इसके सिंपल एग्जाम्पल ये है कि अगर मेरे पास एक लाइन है और मैं एक लाइन इस तरह बनाता हूँ, कुछ ना कुछ एंगल बन रहा है यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं इस लाइन के बिल्कुल पैरेलल एक लाइन बना रहा हूँ तो उसका एंगल भी बिल्कुल सेम ही बनेगा, ठीक है। तो सेम कॉन्सेप्ट है, जनरेटर का जो एंगल बन रहा है एक्सिस से और यहाँ पे जो जनरेटर के पैरेलल प्लेन है उसका भी जो एंगल बन रहा है एक्सिस से, वो दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो Parabola में ये जो बीटा है और ये जो वर्टेक्स एंगल है, ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ये Parabola के लिए है, ये सर्किल के लिए है, ये Ellipse के लिए है। और Hyperbola में आपको देखने में लग रहा है कि ये एंगल या तो जीरो होगा या जीरो से थोड़ा सा ही ग्रेटर होगा, मतलब बहुत छोटा एंगल ही होगा ये। डेफिनेटली वर्टेक्स से वर्टेक्स एंगल से कम ही होगा ये, क्योंकि वर्टेक्स एंगल Parabola में जो एंगल होता है ना बीटा उसके बराबर होता है। अगर आप इस तरीके से इसको काटोगे, मतलब बिल्कुल पैरेलल टू जनरेटर काटोगे, तो आपको Parabola मिलेगा, Hyperbola मिल ही नहीं सकता, क्योंकि इस तरह काटने से जस्ट एक ही नैप कट होगी। Hyperbola में तो आपने दो नैप कट करनी होती है ना, तो अगर आपने दोनों नैप कट करनी है ना तो आपको एंगल इस तरह करना पड़ जाएगा, और जैसे ही आप एंगल इस तरह करोगे डेफिनेटली वो छोटा हो जाएगा वर्टेक्स एंगल से। तो Hyperbola में अगर आप देखो तो जो बीटा है वो डेफिनेटली लेस होगा अल्फा से, तो बीटा या तो बहुत छोटा सा होगा या बीटा जीरो के बराबर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये मैंने इनकी रेंजेस बता दी हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट है, इन सबको देख लेना आप लोग। सर्किल की, Ellipse की, ये वाली Parabola की है और ये वाली Hyperbola की है। मे बी ये चीज़ एमसीक्यूज में ना आए, नॉलेज है ये पूरा, बुक में ये बात मेंशन नहीं है, लेकिन वैसे अंडरस्टैंडिंग के लिए आप लोग समझ जाना इस चीज़ को। डेफिनेशन अगर आप देखो तो इसकी तो मैंने बता दी है कि ऑब्लिक एंगल पे कट कर रहा है, ठीक है। इस एंगल को मैंने ऑब्लिक बोला है, ऑब्लिक इन the sense कि वो हॉरिजॉन्टल नहीं होना चाहिए, हल्का सा वो टिल्ट होना चाहिए, जिसको मैंने यहाँ पे ऑब्लिक एंगल बोल दिया। ऑब्लिक एंगल जो नाइन्टी डिग्री नहीं होता ना एंगल, उसको आप ऑब्लिक कहते हो। कोई भी एंगल जो नाइन्टी डिग्री ना हो ऑब्लिक एंगल में आ जाएगा। कोई भी जनरलाइज एंगल, कोई भी जनरल एंगल है उसको ऑब्लिक बोल दोगे आप।
सर्कल कैसे आता है? जब आपका कटिंग प्लेन जो है वो परपेंडिकुलर होता है। तो वही मैंने चीज़ लिखी हुई है कि if intersection intersecting plane जो है वो कट कर रहा है एक नैप को परपेंडिकुलर टू the axis, तो सर्कल आएगा। Parabola में आपने देखा था कि आपका जो इंटरसेक्टिंग प्लेन था वो बिल्कुल पैरेलल था जनरेटर के, तो ये चीज लिखी हुई है if intersection intersecting plane is parallel to generator cuts one nap, अगर एक नैप कट कर रहा है तो आपको क्या मिलेगा? Parabola मिलेगा। इन डेफिनेशन को कोई ये नहीं समझ रहा कि प्रॉपर बुक की डेफिनेशन है, मैंने समझाने के लिए लिखी हुई है बस, क्योंकि बोर्ड पे मैं कोई बुक नहीं लिख रहा अपनी कि जिसमें प्रॉपर वर्डिंग में लिखूंगा, बस मैं इतनी चीज लिखता हूं कि आपको समझ आ जाए। Is called parabola, is called ये वाला मैं नहीं लिख रहा इतना। फिर आखिरी शेप है Hyperbola, लिखा हुआ है if intersection plane intersecting plane cuts through both nap not passing through vertex. अच्छा एक चीज ध्यान में रखना, जितने भी मैंने, चलो ये मैं बाद में बताता हूं आपको। इस डेफिनेशन का मतलब ये कि आपने इंटरसेक्टिंग प्लेन जो है वो कट कर रहा है दोनों नैप को, that's it. अब वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस भी हो सकता है और पैरेलल टू एक्सिस नहीं भी हो सकता, शर्त ये कि आपने दोनों नैप को कट करना है, that's it. तो आपके पास क्या मिलेगा? Hyperbola मिलेगा। तो ये चार शेप हैं जो हमने अभी पढ़नी है। अब नॉलेज के लिए मैं दो तीन मिनट एक बात बता दूं कि एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं डी जनरेटेड कोन। अगर आपको शौक हो तो आप लोग देख लेना, तीन होते हैं वो, ठीक है। होता ये कि अभी तक जितने भी आपने पढ़े हैं ना, जिस तरह भी आप इंटरसेक्टिंग प्लेन को कट कर रहे हो, कोई भी इंटरसेक्टिंग प्लेन वर्टेक्स से पास नहीं कर रहा, ठीक है। जितने इंटरसेक्टिंग प्लेन है देखो वर्टेक्स से कोई भी पास नहीं कर रहा। अगर आपका इंटरसेक्टिंग प्लेन जो है वो वर्टेक्स से पास कर जाए तो फिर वो केस बन जाता है डी जनरेटेड कोन का। अब वो डिपेंड करता है, अगर वो इस तरीके से कट कर रहा है या हल्के से एंगल पे कट कर रहा है तो आपके पास एक पॉइंट सर्कल मिलेगा। आप एज्यूम करो ना, अगर आप इसको बिल्कुल वर्टेक्स से कट करोगे, कट करने के बाद जब इसको देखोगे तो पॉइंट मिलेगा आपको एक, तो उसको हम पॉइंट सर्कल बोल देते हैं, ठीक है। अगर आप इसको इस तरीके से कट करोगे कि आपका इंटरसेक्शन प्लेन जो है वो जनरेटर पे जा रहा है और वर्टेक्स से पास कर रहा है इस तरीके से, तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आप इसको इस तरीके से कट करोगे, मतलब बिल्कुल एक्सिस जो है ना इसके अलॉन्ग कट करोगे, तो आपको दो इंटरसेक्टिंग लाइन मिल जाएंगी। अब कैसे दो इंटरसेक्टिंग लाइन मिलती है या कैसे एक लाइन मिलती है या कैसे पॉइंट सर्कल मिलता है, ये सब नॉलेज है, आप लोग सर्च कर सकते हो। मेरा काम था बस हिंट दे देना कि ये वाला सीन भी होता है, तो आप लोग सर्च करोगे डी जनरेटेड कोन तो आपको आ, मिल जाएगा इससे रिलेटेड कि क्या क्या होता है। तीन ही केसेस होते हैं जो मैंने आप लोगों से डिस्कस कर ली है, और वो उसी वक्त होगा जब आपका इंटरसेक्टिंग प्लेन जो है वो किसी ना किसी तरह वर्टेक्स से पास कर रहा है। वर्टेक्स से अगर पास नहीं करेगा तो वो इन चार शेप में से किसी कोई शेप आएगी, इसके अलावा कोई शेप नहीं होगी, ठीक है।